स्वागत है आपका बक्सर खबर के डेली newsbulletin में। हमारी खबरों के मुख्य स्पॉन्सर हैं आरके ज्वेलर्स, आकर्षक आभूषणों के विश्वसनीय विक्रेता, यमुना चौक बक्सर। लगन साड़ी एवं पंकज टेलर्स एम्बेसडर होटल के सामने दुल्हा दुल्हन के लिए विशेष परिधान उपलब्ध। नजर डालते हैं बुलेटिन की प्रमुख सुर्खियों पर। जिले में सक्रिय है उचक्कों का गिरोह, दो जनों से नब्बे हजार की छिनैती। चुनाव संपन्न होने के बाद डीएम ने बुलाई पीसी, जनता को कहा धन्यवाद। निजी अस्पताल में काम करने वाली नर्स लापता, पिता ने दर्ज कराई शिकायत। मुख्यमंत्री बागवानी मिशन के तहत पौधे लगाने पर मिल रही है पचहत्तर प्रतिशत की छूट। बक्सर के बाद डुमरांव में कैंसर के उपचार की व्यवस्था प्रारंभ। 10 जून से खुलेंगे सरकारी विद्यालय, साढ़े छह बजे से होगा कक्षाओं का संचालन। पूर्व विधायक रामाश्रय प्रसाद का निधन, लोगों ने व्यक्त किया शोक। 45 लीटर शराब के साथ धंधेबाज गिरफ्तार, नवानगर पुलिस की कार्रवाई। खबरें विस्तार से के प्रायोजक हैं
कामधेनु नेक्स, नए जमाने की मजबूत सरिया। जिंदल पैंथर सीमेंट एवं सरिया के मुख्य विक्रेता गंगा सागर बिल्डिंग मटेरियल गोलंबर बक्सर एवं सिमरी। संपर्क करें नीचे दिए गए इन नंबरों पर।
अब खबरों की चर्चा विस्तार से। आप सभी पाठकों से हम आग्रह करते हैं, जो बैंक में लेन देन करने जा रहे हैं वे काफ़ी सजग रहें, क्योंकि शहर में उचक्कों का गिरोह सक्रिय हो गया है। बीते दिन दो घटनाएं हुई। डुमरांव के राजगढ़ स्थित डाकघर से एक विकास मित्र पचास हजार रुपये लेकर जा रहे थे, उचक्कों ने उनका झोला झपट लिया। ऐसी ही घटना नवानगर थाना क्षेत्र के नवानगर गांव में हुई। संत कुमार पांडे जो बसमनपुर के रहने वाले हैं, वे बैंक से चालीस हजार रुपये निकल निकाल कर जा रहे थे, उनका भी बैग उचक्कों ने गेट पर ही काट लिया। बुलेटिन की दूसरी सुर्खी है, जिलाधिकारी अंशुल अग्रवाल ने लोकसभा चुनाव संपन्न हो जाने के उपरांत बीते दिन शुक्रवार को संवाददाता सम्मेलन आयोजित कर जिले के सभी नागरिकों, सभी प्रत्याशियों, मीडिया कर्मियों और जिला प्रशासन के अधिकारियों को धन्यवाद दिया। उन्होंने कहा, यह चुनाव बड़ी ही शांतिपूर्ण ढंग से संपन्न हो गया।
शांतिपूर्ण, भयमुक्त, निष्पक्ष वातावरण में संपन्न हुई। ना सिर्फ मतलब इन सब क्राइटेरिया के हिसाब से संपन्न हुई, बल्कि स्वच्छ और पारदर्शी भी पूरी प्रक्रिया को जिला प्रशासन के द्वारा तमाम ऐसे प्रयास किए गए जिससे पूरी प्रक्रिया पारदर्शी भी, सभी मीडिया के लिए मैं बात करूं, सभी कैंडिडेट्स के लिए बात की जाए तो पूरा तरीके से पारदर्शी माहौल में हम लोगों ने इस प्रक्रिया को संपन्न करवाया।
बुलेटिन की तीसरी सुर्खी है, नगर के नया बाजार में के एक निजी अस्पताल में नर्स का काम करने वाली किशोरी बीते दिनों लापता हो गई है।
दिनारा इलाके की रहने वाली इस किशोरी के पिता ने नगर थाने में शिकायत दर्ज कर इसकी सूचना दी है। हमारी बेटी वहां से लापता हो गई है, इसमें एक युवक के हाथ होने की संभावना है। बुलेटिन की चौथी सुर्खी है, मुख्यमंत्री बागवानी मिशन के तहत पौधा लगाने वाले लोगों को पचहत्तर प्रतिशत तक का अनुदान मिल रहा है। जिला बागवानी मिशन के अनुसार आम, केला, पपीता, आंवला, अमरूद, नींबू आदि फलदार वृक्षों के जो पौधे लगाएंगे उन्हें पचहत्तर प्रतिशत तक का अनुदान दिया जाएगा। बुलेटिन की पांचवी सुर्खी है, बक्सर के बाद अब डुमरांव के अनुमंडलीय अस्पताल में भी कैंसर के उपचार, हम स्पष्ट शब्दों में कहें तो स्क्रीनिंग की सुविधा शुरू कर दी गई है। माउथ कैंसर, दांत, बच्चेदानी, स्तन कैंसर आदि से जिनको शिकायत हो वे यहाँ पहुंचकर लाभ ले सकते हैं। बुलेटिन की छठी सुर्खी है, 10 जून से सरकारी स्कूल खुल जाएंगे। प्रतिकूल मौसम को देखते हुए 8 जून तक विद्यालय बंद रखने के आदेश दिए गए थे। 9 को रविवार है, अर्थात 10 से विद्यालय 30 जून तक मॉर्निंग साढ़े छः से दिन के साढ़े ग्यारह बजे तक चलेंगे। अभिभावक इसको लेकर के सजग रहें। बुलेटिन की सातवीं सुर्खी है, सीपीआई के पूर्व विधायक रामाश्रय प्रसाद का निधन हो गया है। यह केसठ प्रखंड के कुलमनपुर गांव के रहने वाले थे। डुमरांव के पूर्व विधायक रहे रमाश्रय प्रसाद दिल्ली में अपनी बेटी के यहाँ आवास पर थे। सूचना के अनुसार आज शनिवार को टहलने के दौरान उन्हें सर में चोट लगी और उसके बाद उन्होंने अंतिम सांस ली। बुलेटिन की आठवीं सुर्खी है, नवानगर की पुलिस ने 45 लीटर देसी शराब के साथ एक धंधेबाज को गिरफ्तार किया है, जिसका नाम सोहराई राम बताया जा रहा है। यह था, नवानगर थाना के ही अतमी गांव का रहने वाला है। पुलिस ने बीते दिन तड़के ही इसके घर पर छापेमारी की और इसे रंगे हाथ वहां से गिरफ्तार कर लिया गया। अब चलते चलते आपके लिए एक छोटी सूचना। प्रत्येक रविवार को बक्सर खबर दिव्य दर्शन नाम से साप्ताहिक एपिसोड प्रस्तुत करता है, जिसमें आप देश के विभिन्न मंदिरों का दर्शन लाभ प्राप्त कर सकते हैं। आज के बुलेटिन में इतना ही। आप देख रहे हैं बक्सर खबर। हमारे साथ अंत तक बने रहने के लिए आप सभी को धन्यवाद।